हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Anant Vijay Soni और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके ही YouTube channel AVS tech Anant Vijay Soni में। तो दोस्तों, जैसे कि अभी तक मैं आप लोगों को बताता रहा हूं, ज़्यादातर ऐसे टिप्स बताए हैं जहां पे आप पैसे अच्छे खासे कमा सकते हैं, चाहे वो एफिलिएट मार्केटिंग से हो या फिर अर्न मनी ऑनलाइन। यहाँ पे मैंने सारी प्लेलिस्ट भी बना रखी हैं, आप ये देख सकते हैं। पॉपुलर अपलोड्स है, फिर इसके बाद रिसेंट एक्टिविटी है और इसके बाद ये अर्न मनी ऑनलाइन है, फिर इसके बाद ये शॉपिफाई ट्यूटोरियल्स हैं यहाँ पे और एफिलिएट मार्केटिंग आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे सारी मैंने प्लेलिस्ट बना के रखी हुई है, आप प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। अभी तक मैंने आपको शॉपिफाई के ट्यूटोरियल दी हुई थी, जिनमें से बहुत से लोगों ने स्टोर बनाए, कुछ लोग सक्सेसफुल भी हुए। अभी लोगों की ये समस्या थी कि उनको पर महीने जो यहाँ पे जाया करता था तकरीबन 1800 या फिर 2000 करीब जो हर महीने आपको शॉपिफाई में जाया करता था। तो आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो चीज भी ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड ही है। आज का जो हमारा वीडियो होगा वो शॉपिफाई से रिलेटेड है। ये साइट मैंने पूरी डेमो के लिए बनाई हुई है। यहाँ तक कि जो मैंने प्लगइन खरीदी है वो तकरीबन 6000 करीब की मुझे पड़ी हुई है, वो भी मैं आपको पूरा डेमो दिखाने के लिए आया हूँ, ताकि अगर आपको बेस्ट लगता है तो वो प्लगइन भी आप यूज कर सकते हैं ड्रॉप शिपिंग के लिए। वो आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, सिर्फ आपको एक ही बार इन्वेस्टमेंट करना है और आप उससे सारी जिंदगी चला सकते हैं। यहाँ पे आपको तकरीबन 6 से 8 हजार रुपया खर्चा आ सकता है, कुछ प्लगइन का है और कुछ होस्टिंग का होगा। तो यहाँ पे आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मैंने अभी एक एलीपेरी करके एक नया डोमेन लिया हुआ है और ये डोमेन के साथ में मैंने ये प्लगइन अभी इंस्टॉल की हुई है। यहाँ पे आप प्लगइन देख सकते हैं, ये प्लगइन का नाम है अली ड्रॉपशिप। तो मैंने ये प्लगइन भी परचेस की है अभी फिलहाल तक, तो ये मैंने डेमो के लिए ली हुई है। अगर मुझे ये पसंद आती है तो और आप लोगों को ही पसंद आए, क्योंकि डेमो इसीलिए बना रहा हूँ कि शायद आप लोगों को पसंद आए। तो ये प्लगइन मैंने अभी परचेस की हुई, ये प्लगइन मुझे तकरीबन 89 डॉलर की पड़ी हुई है। अभी आप देख सकते हैं मैंने ये प्लगइन जो खरीदी हुई है, ये प्लगइन मैंने यहाँ से ली हुई है। ये है अली ड्रॉपशिप की साइट है और मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप उस लिंक पे जाएंगे तो आप डायरेक्ट सेम इसी पेज पे आएंगे। यहाँ पे आप गेट प्लगइन करेंगे तो आप देख सकते हैं ये प्लगइन तकरीबन 89 डॉलर की है और मैं यहाँ पे इन्होंने सारी चीजें बता के रखी हैं और पूरा प्रोसेस आपका ऑटोमेटेड होगा। सिर्फ आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है। यहाँ पे इन्होंने लिखा भी हुआ है कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है आपको और अनलिमिटेड प्रोडक्ट्स आप ऐड कर सकते हैं। जैसे अभी आप क्या है कि शॉपिफाई में क्या इशू होता था कि आप अगर ओवरलो की प्लगइन लिया भी करते थे तो उसमें 500 तक प्रोडक्ट जो थे वो फ्री थे, उसके बाद आपको ओवरलो में भी आपको पे करना पड़ता है कुछ। तो यहाँ पे आपको सारे टूल्स इसके साथ में फ्री मिल जाते हैं, कोई भी आपको अलग से इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। तो यहाँ पे यहाँ पे search and import, built in theme इन्होंने दी हुई है, साथ में इन्होंने प्राइस ऑटोमेशन दिया हुआ है कि प्राइस आप ऑटोमेटिक कर सकते हैं, ऑटो अपडेट होंगे, वूकॉमर्स सपोर्ट रहेगा, प्लेस ऑर्डर ऑटोमेटिकली आपके प्लेस ऑर्डर भी प्लेस होंगे। ये सारी चीजें हैं। यहाँ पे मोर फीचर्स भी हैं, वो सारी चीजें आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे इन्होंने पूरा लेआउट दिखाया हुआ है कि क्या चीज़ है, क्या चीज़ नहीं है और किस टाइप से आपको करना है। ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको वीडियो में दिखाऊंगा भी। यहाँ पे इन्होंने कुछ थीम भी दी हुई है कि आपका इस टाइप से लुक आएगा। ये तीन चार इन्होंने थीम रिकमेंड भी की हुई हैं। आप अगर इनकी प्लगइन ये चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको रिकमेंडेड थीम्स भी मिल जाएंगी। तो उन्हीं जो इन्होंने रिकमेंड की हुई थी उनमें से एक थीम मैंने यहाँ पे ऐड की हुई है और ये एक अभी मेरे स्टोर का यहाँ पे लेआउट आया है। अभी मैं कोई भी एक प्रोडक्ट, जैसे कि मैंने ये प्रोडक्ट सिर्फ डेमो के लिए इंपोर्ट किए थे, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये प्रोडक्ट इंपोर्ट किया। सिंपल सा एक मिनट का काम है, एक मिनट में मेरे ये तकरीबन आठ दस प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड हो गए। यहाँ पे सारी चीजें आ गई, आपकी इमेजेस आ जाते हैं, डिस्क्रिप्शन आ जाते हैं, सारी चीजें सेम टू सेम रहा करती हैं। और सबसे अच्छी बात है आप इसमें रिव्यूज भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे रिव्यूज आ गए, सारी चीजें आ गई हैं, इमेजेस वगैरह सभी चीजें आपको एक ही बार में आ जाती हैं। आपको बार-बार यहाँ से इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं है, आपको बार-बार यहाँ पर कॉपी पेस्ट करने की जरूरत नहीं है, इमेजेस सेव करने की जरूरत नहीं है, सब चीज आपकी ऑटोमेटिक होती है। अब यहाँ पे आपको करना कैसे है, सबसे पहले तो जैसे ही आप यहाँ पे प्लगइन यहाँ पे परचेस करते हैं तो यहाँ पे आपको प्लगइन एक मिल जाया करती है। तो जैसे कि मैं अभी आपको प्लगइन दिखा दिया करता हूँ, देखिए तो यहाँ पे आपको दो प्लगइन मिलती है। फर्स्ट ये प्लगइन होती है जहाँ पे आपको अगर आप वूकॉमर्स नहीं यूज कर रहे हैं और कोई और अगर आप सीएमएस प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं तो आप इस प्लगइन को यूज कर सकते हैं, और अगर आप वूकॉमर्स यूज कर रहे हैं देन आपको ये प्लगइन यूज करनी है, इसमें लिखा भी हुआ है वू कर। तो ये सेकंड प्लगइन आपको यूज करनी है अगर इनकेस आप वूकॉमर्स यूज कर रहे हैं। तो जैसे कि अभी मैं जो यूज कर रहा हूँ वो मैं वूकॉमर्स ही यूज कर रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने ये वूकॉमर्स वाली प्लगइन डाली है। साथ में जब ये प्लगइन आप इंस्टॉल करेंगे तो ये आपको बोला जाएगा, यहाँ पे आपको मैं दिखा दिया करता हूँ प्लगइन्स में, यहाँ पे आपको मैंने दोनों प्लगइन्स इंस्टॉल करके देखी हुई थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल ये प्लगइन है जो कि मैंने अभी एक्टिवेट नहीं कर रखी है। ये आपको WordPress में रहेगी लेकिन किसी और को, कोई और आपको सीएमएस यूज करना पड़ेगा, और अगर आप सीएमएस नहीं यूज करते हैं तो भी ये वर्क करेगी। सेकंड जो मैंने अभी एक्टिवेट की है वो है alidropship woo plugin.
तो ये जो है ये वूकॉमर्स के लिए है, तो मैंने इसको एक्टिवेट किया है, साथ में यहाँ पे मैंने वूकॉमर्स एक्टिवेट किया हुआ है। ये दो चीजें आपको यहाँ पे बहुत ही जरूरी हैं जो कि आपको यहाँ पे चाहिए पड़ती है। ये दोनों प्लगइन एक्टिवेट करने के बाद कभी-कभी आपको एक एरर आता है कि आपके में कि आपके में आयोन क्यूब स्लैश लोडर ये एक्टिवेट नहीं है, तो ये आपको अपने होस्टिंग में जाके ये लोडर एक्टिवेट करना पड़ेगा। अगर मैं इसको यहाँ पे ये डीएक्टिवेट कर देता हूँ इनकेस, तो यहाँ पे ये एरर शो होना शुरू हो जाएगा। देखिए अभी मैं इसको डीएक्टिवेट करता हूँ, यहाँ पे मैंने इसको सेव किया, अब मैं यहाँ पे प्लगइन पे क्लिक, क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे वो प्लगइन, ये देखिए ये यहाँ पे ऑप्शन शो होने लगता है कि ये अभी काम नहीं कर रहा है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है कि आपको ये चीज एक्टिवेट करनी है। साथ में यहाँ पे जहाँ पे आपका माई पीएचपी वर्जन होता है यहाँ पे आपको इसको एक्टिवेट करना पड़ता है। तो एक तो ये चीज हो गई जो कि आपको करना है। अभी मैं इसको फिर से रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे आप देखिए प्लगइन फिर से एक्टिवेट हो गई। तो ये चीजें कुछ आपको ध्यान रखनी है जो कि आपको करनी है, लेकिन इसके साथ में सारी ट्यूटोरियल आती है और फिर भी आपको कोई डाउट है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये वीडियो के लिए मैंने बहुत खर्चे किए हैं, तो मैं चाहता हूं कि मेरा कम से कम कुछ नहीं है तो आप इस वीडियो का यूटिलाइज कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों के पास पहुंचे, तो मैंने जो वीडियो बनाया है वो मेरा मोटिव फुलफिल हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे हमने ये प्लगइन वगैरह ऐड कर ली, सब कुछ कर लिया, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। यहाँ पे ये सब एक्टिवेट करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे मेनू दिखाई देते हैं। सबसे पहले तो जहाँ पे आपने लाइसेंस लिया हुआ है, लाइसेंस आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। मैं यहाँ क्लिक नहीं करूंगा क्योंकि यहाँ पे मेरा लाइसेंस शो होगा जो कि की यहाँ पे इन्होंने शो की हुई है। और फिर इसके बाद सबसे पहले आता है यहाँ पे इंपोर्ट अली एक्सप्रेस। आपको प्रोडक्ट अगर इंपोर्ट करना है तो आपको किस टाइप से करना है, यहाँ पे आपको करना है go to import list and then फिर आपको करनी पड़ती है इनकी क्रोम एक्सटेंशन ऐड करनी पड़ती है। क्रोम एक्सटेंशन के लिए यहाँ पे जब आप इंस्टॉल नहीं करते हैं तो यहाँ पे लिंक दी हुई है होती है, आपको उस पे लिंक पे क्लिक करना है और वो पेज ओपन होगा और ये जो है ये यहाँ पे इस तरीके से एक्टिवेट होती है। आपको यहाँ पे एक साइट डालनी है, जो भी आपकी साइट है वो आपको साइट डालनी है यहाँ पे और यहाँ पे ऐड करना है। ऐड करने के बाद लॉगिन करना है आपको। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपकी साइट लॉगिन में शो होने लगती है और वो ऑथराइज शो होने लगती है और साथ में आपको उसको ऑथराइज करना पड़ता है। ऑथराइज के लिए आपको सिंपल सा एक बटन क्लिक करना पड़ेगा ऑथराइज का और आपकी प्लगइन ऑथराइज हो जाती है और इसके साथ में आपकी यहाँ पे साइट ऐड हो जाती है। साइट ऐड होने के बाद जब भी आप यहाँ पे ये अली ड्रॉपशिप खोलते हैं, यहाँ पे एक ये नया यहाँ पे ऐड हो जाता है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी तक 8 प्रोडक्ट ऐड हो चुके हैं। 48 में से एक बार में आप 48 ही कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे साथ में आपको जो भी आपने यहाँ पे कैटेगरीज यहाँ पे बनाई हुई हैं वो कैटेगरीज यहाँ पे शो होती है कि आपको ये जो अभी आप प्रोडक्ट कर रहे हैं वो कि, किस में आपको ऐड करने हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ प्रोडक्ट्स में ये टिक का ऑप्शन आ रहा है, इसका मतलब ये प्रोडक्ट मैं ऐड कर चुका हूँ जो कि मैंने अभी आपको ये प्रोडक्ट दिखाया था। इसके साथ में अभी मैं और भी कोई प्रोडक्ट ऐड करके दिखाता हूँ एज अ डेमो कि और कौन-कौन से प्रोडक्ट है। जैसे मान लीजिए ये प्रोडक्ट है, यहाँ पे हमको ऐड करना है, मैंने इस पे सिंपल सा क्लिक किया और ये देखिए ये प्रोडक्ट ऐड होना शुरू हो गया और ये तकरीबन एक सेकंड में ही ऐड हो गया। और साथ में अगर हम और कोई प्रोडक्ट देखते हैं, ये एक प्रोडक्ट है, हमको लगता है कि ये बेस्ट है। आपको ऐसे प्रोडक्ट चूज करना है जो बेस्ट हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर हुए हैं। मैं आपको पिछले शॉपिफाई के टाइम भी आपको बताया है कि आपको जिस टाइप के प्रोडक्ट चाहिए हैं वो आपको यहाँ पे सर्च करना है या फिर आपको कैटेगरीज में सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आप कैटेगरीज में सिलेक्ट भी कर सकते हैं आपको किस टाइप का चाहिए। फिर यहाँ पे आपका बेस्ट मैच आएगा, लेकिन आपको ऑर्डर के हिसाब से सिंक करना है, सॉर्टेड बाय ऑर्डर करना है, जो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट ऑर्डर हुआ है। अब यहाँ पे देखिए ये दो तीन प्रोडक्ट जो भी मैंने ऐड किए हुए हैं, मान लीजिए कि अभी मैं इस प्रोडक्ट को भी किसी एक और प्रोडक्ट को ऐड कर दिया करता हूँ। तो जैसे कि अभी मैं फ़िलहाल के लिए इस प्रोडक्ट को भी ऐड कर देता हूँ, ये एक और प्रोडक्ट मैंने इसको ऐड किया, ठीक है। ये प्रोडक्ट सारे ऐड हो गए। अब हम देखते हैं यहाँ पे हमारे शॉप में ये नए प्रोडक्ट ऐड हुए हैं या नहीं हुए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो हमने दो प्रोडक्ट ऐड किए वो भी प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड हो गए। एक प्रोडक्ट ये रहा और एक और प्रोडक्ट शायद ये किया हुआ था या ये, कोई भी हमने दो प्रोडक्ट किए हुए थे। साथ में आप ये देख सकते हैं कि इनके प्राइस भी यहाँ आके चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको प्राइस कैसे चेंज करना है ये सारी चीज़ें भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना है, यहाँ पे आप प्राइसिंग में जाना है। पूरा प्रोसेस सेम है जैसे कि मैंने आपको शॉपिफाई में बताया था, सेम यहाँ भी वही प्रोसेस है। यहाँ पे आपको प्राइस मार्कअप में जाना है। अगर आपका प्राइस 0 टू 5 है तो आपको यहाँ पे ऐड करना है कि कॉस्ट इंटू टू प्लस थ्री, मतलब ये जरूरी नहीं है, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको क्या करना है। ये मैंने जस्ट डेमो के लिए बनाया है कि अगर आपका पाँच डॉलर का प्रोडक्ट है तो फाइव इंटू टू प्लस थ्री, तो यहाँ पे आपका प्रोडक्ट हो गया तकरीबन पाँच दूनी दस और प्लस थ्री मतलब थर्टीन डॉलर का आपका प्रोडक्ट हो जाएगा अगर वो पाँच डॉलर का है। अगर पाँच डॉलर से दस डॉलर के बीच में है तो कॉस्ट इंटू टू प्लस सिक्स।
अग, अगर वो किसी भी टाइप का है तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने नई लगाई है कि कॉस्ट आपका कुछ भी रहे इंटू टू प्लस सिक्स। तो यहाँ पे आपको इस टाइप से मार्कअप बना के रखने हुए हैं। यहाँ पे अगर आप ऐड न्यू रूल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे नया रूल भी आप ऐड कर सकते हैं। सिंपल सा आपको यहाँ पे डालना है कि आपको क्या चीज़ करना है। जै-, जैसे कि ये जो था इसको पहले एडिट करना पड़ेगा। तो मान लीजिए कि इसको मैं एडिट करता हूँ, यहाँ पे जो इन्फिनिटी है इसकी जगह मैं कर देता हूँ, यहाँ पे पहले मैंने टेन डॉलर किया था, अभी मैं यहाँ पे ट्वेंटी डॉलर कर देता हूँ कि ट्वेंटी डॉलर रहेगा। तो यहाँ पे प्लस सिक्स की जगह मैं सेवन कर देता हूँ और यहाँ पे मैंने सेव चेंजेस किए। सेव चेंजेस होने के बाद अगर इस रेंज का कोई प्रोडक्ट है, साथ में आपको यहाँ पे अपडेट प्राइस करेंगे तो सारे प्रोडक्ट अगर अपडेटेड नहीं है, इनकेस आप पहले इंपोर्ट कर चुके हैं और वो प्रोडक्ट आपके सेम उसी प्राइस में दिखा रहे हैं। मान लीजिए कि अभी आपका कोई थर्टी ट्वेंटी डॉलर से ज़्यादा का कोई प्रोडक्ट हम करते हैं तो यहाँ पे वही प्रोडक्ट वही प्राइस तो होगा जो प्राइस आपका अली ड्रॉपशिप में था। एंड then आप यहाँ पे नया ऐड करते हैं थर्टी से मोर के लिए, जै-, जैसे के लिए मान लीजिए कि अभी मैंने यहाँ पे न्यू किया ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो वन, यहाँ पे मैंने किया ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है, और यहाँ पे मैंने इन्फिनिटी कर दिया कि कितना भी रहे। यहाँ पे आपको इंटू करना है, यहाँ पे आपको टू डालना है, इंटू टू यहाँ पे डालना है आपको प्लस सिक्स या सेवन जो भी आप ऐड करना चाहें, या फिर आप प्लस टेन कर सकते हैं। ये मैंने सिर्फ डेमो के लिए अभी किया हुआ है, जैसे कि अभी मैं फिलहाल यहाँ पे सेवन कर दिया करता हूँ और यहाँ पे मैंने सेव सेव चेंजेस किया। अब इसके बाद जो भी प्रोडक्ट आएंगे वो इसी प्राइस रूल के हिसाब से यहाँ पे ऐड होते रहेंगे। तो ये आपको प्राइस रूल यहाँ पे जरूर क्रिएट करना है, वरना आपको कोई भी फायदा नहीं होगा। आपको जो यहाँ पे जो आपके प्राइस में आएगा वही प्राइस आपका शो होगा। तो आपको प्राइस रूल करना है। साथ में अगर आप करेंसी यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, इन्होंने इनबिल्ट करेंसी का ऑप्शन दिया हुआ है कि यहाँ पे अगर आप करेंसी करना चाहते हैं कि साथ में बिल्ट इन करेंसी स्विचर रहेगा कि अगर आप चाहते हैं कि मल्टीपल करेंसी शो हो, कि अगर इंडिया में हो तो इंडिया का दिखाई दे, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे अभी हमारी डिफॉल्ट करेंसी है डॉलर, ठीक है, यूएसडी है यहाँ पे। अब आप चाहते हैं कि एडिशनल करेंसी आपको कौन-कौन सी यहाँ पे ऐड करनी है वो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको वो कंट्री सिलेक्ट करनी पड़ेगी जिन जिन का आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो जैसे कि अभी हम यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन डॉलर कर दिया करते हैं, साथ में यहाँ पे हम बिटकॉइन भी इन्होंने अभी नया ऐड कर दिया है। साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आईएनआर के लिए हम करना चाहते हैं तो आईएनआर भी यहाँ पे अवेलेबल होगा। यहाँ पे देखिए इंडियन रुपीज भी है। तो ये दोनों हमने ऐड कर दिए एंड then यहाँ पे सेव चेंजेस कर दिया। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे देखिए अभी जैसे कि लोकेशन है हमारे इंडिया, तो यहाँ पे इंडियन प्राइस यहाँ पे शो होना शुरू हो गया।
अभी यही साइट अगर कहीं और ओपन होगी तो यहाँ पे उसके हिसाब से शो होना शुरू हो जाएगा। लेकिन ये चीज तभी है जब आप यहाँ पे ये स्विचर ऑन करेंगे, तभी यहाँ पे ये चीज रहेगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने लिखा भी हुआ है कि the plugin automatically detects the country of the website visitor and display the price, मतलब जो भी प्राइस आपकी कंट्रीज का रहेगा वही यहाँ पे शो होगा। जैसे कि अभी हमने यहाँ पे इंडिया ऐड कर दिया इसलिए ये चीज शो हो रही है। अगर यहाँ पे हम ऐड नहीं करते हैं तो यहाँ पे ऐड नहीं होगा। देखिए अभी मैं आपको यहाँ पे इंडिया का हटा के दिखा दिया करता हूँ तो ये आपको कंफर्म हो जाएगा। देखिए अभी यहाँ पे सिर्फ दो लैंग्वेजेस हैं तो यहाँ पे इंडिया का नहीं शो होगा। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी जो प्राइस है वो डिफॉल्ट में आ गए हैं। लेकिन यही साइट अगर ऑस्ट्रेलिया में खोलेगी तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन डॉलर का जो भी प्राइस रहेगा वो यहाँ पे अपडेट होके और वो यहाँ पे शो होगा। यहाँ पे ये जो है ये पर आवर में यहाँ पे इन्होंने पूरा दिखाया है कि ऑस्ट्रेलिया का क्या है और लास्ट अपडेटेड कब था। ये पर डे अपडेट होता है, यहाँ पे 24 आवर्स में ये पूरी करेंसी यहाँ पे अपडेट होती है। तो आपको यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ फुल्ली ऑटोमेटिक है। तो यहाँ पे दो चीजें आपको करनी है, करेंसी, प्राइस, फिर नाइस एट्रीब्यूट्स अगर आप करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कि आपको यहाँ पे क्या-क्या चीज़ ऐड करनी है। जै-, जैसे कि मान लीजिए स्टेटस करना है, डिस्प्ले प्रोडक्ट वेरिएशन टेक्स्ट करना है, ये चीज़ें आपको एक बार चेक करनी पड़ेगी कि आपको क्या-क्या चीज़ चाहिए है। अगर आप प्लगइन, स्वाभाविक सी बात है आप प्लगइन ले रहे हैं तो आपको एक बार पूरे यहाँ पे ऑप्शंस चेक करने पड़ेंगे कि किस चीज़ की आपको ज़रूरत है या किस चीज़ की नहीं है। तो display review images in popup अगर आप चाहते हैं ये सारी चीज़ें एक्टिवेट करना, ये सब चीज़ें बहुत ही नॉर्मल है, आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी। सेकंड आता है रिपोर्ट। आपको यहाँ पे ट्रैफिक रिपोर्ट दिखाएगा और एक्टिविटीज लिस्ट दिखाएगा। ट्रैफिक रिपोर्ट के लिए आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा आपका गूगल एनालिटिक्स का जो क्लाइंट आईडी आपको मिलेगी और सीक्रेट कोड मिलेगा, वो चीजें आप यहाँ पे ऐड कर देंगे, कंटिन्यू करेंगे। देन यहाँ पे आपको पूरी ट्रैफिक रिपोर्ट शो होगी। साथ में यहाँ पे आपको एक्टिविटी लिस्ट भी शो होगी कि एक्टिविटी लिस्ट में क्या हो रहा है। और फिर आपका यहाँ पे ऑप्शन आता है ट्रैकिंग का। ट्रैकिंग में आपको सारे ऑर्डर्स यहाँ पे दिखाई दिया करते हैं कि अभी यहाँ पे कितने ऑर्डर हुए हैं और अगर वो सिंक नहीं हुए हैं तो आप यहाँ पे सिंक कर सकते हैं। यहाँ पे ट्रैकिंग आईडी दिखाई देगी, सारी चीजें। यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आपको कुछ भी नहीं करना है, हर चीज आपकी ऑटोमेटिक रहेगी। सिर्फ आपको यहाँ पे सेटिंग करके रखनी है ताकि आपके प्रोडक्ट ऑटो ऑटोमेटिक आपके प्रोडक्ट जो है आपके प्रोडक्ट ऑटोमेटिक ऑर्डर होते रहें। और अगर आप ऑटोमेटिक नहीं भी करना चाहते हैं तो आप जाकर के डायरेक्ट ऑर्डर भी कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे अली एक्सप्रेस की भी एक सेटिंग है जो कि यहाँ पे आपको सेटिंग ये एक बार देखनी है कि कितने ऑर्डर फुलफिलमेंट के लिए आपको क्या करना है। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट फ़ोन नंबर आपको दे के रखना है कि अगर कोई इशू होता है, प्रोडक्ट इमेजेस, ट्रैकिंग सर्विस आपको 17 ट्रैक ही ऐड करना है और अगर आपके पास कोई और है तो आप और भी कर सकते हैं।
और यहाँ पे कैशबैक यूआरएल अगर कोई है तो आप यहाँ पे देख सक दे सकते हैं, वरना ये चीज़ें इतनी ज़रूरी नहीं है। और सबकी चीज़ें यहाँ पे how it works ये सभी में दिया हुआ है, तो आपको अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो आप एक बार ये ऑप्शन जो दिया हुआ है ये ज़रूर आप चेक कीजिए। साथ में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे रिव्यूज़ भी इंपोर्ट होते हैं। इंपोर्ट कैसे होते हैं रिव्यूज़, यहाँ पे आपको प्रोडक्ट शो हो रहे हैं, यहाँ पे आपको रिव्यूज़ कितने चाहिए हैं, किस टाइप से रिव्यूज़ चाहिए हैं, अप टू 20 चाहिए है, अप टू 40। जैसे मान लीजिए मैं चाहता हूं कि 20 रिव्यूज़ हों और 4 स्टार एंड हायर वाले यहाँ पे रिव्यूज़ ऐड हों, और अप्लाई टू ऑल कैटेगरीज, तो सभी कैटेगरीज पे हों, और मैंने इसको इंपोर्ट किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कुछ रिव्यूज़ हैं जो ऑटोमेटिक इंपोर्ट होना शुरू हो गए। तो अगर मैं ये प्रोडक्ट अभी चेक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे रिव्यूज़ आने शुरू हो जाएंगे। तो ये जो हमारा प्रोडक्ट है वो ये वाला है, मैं इसको एक बार चेक करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे अभी तक 9 रिव्यूज़ यहाँ पे शो होने शुरू हो गए हैं और यहाँ पे देखिए इनके सारे रिव्यूज़ भी आ गए हैं। मतलब ये साइट एकदम परफेक्ट है, इसकी हर चीज़ आपको ऑटोमेटिक मिलेगी। अभी देखिए यहाँ पे 9 रिव्यूज़ थे, अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, कुछ और रिव्यूज़ यहाँ पे अपडेट हुए होंगे। यहाँ पे देखिए अभी 13 रिव्यूज़ हो गए हैं। इस टाइप से ये सारी चीज़ें जो कि कुछ फंक्शन उसमें पेड है, वो सारी चीज़ें यहाँ बहुत ऑटोमेटिक और बहुत अच्छी हैं। मैं अभी तक तो जो मेरे शॉपिफाई स्टोर चल रहे हैं वो तो ऑब्वियसली चल, चल ही रहे हैं, लेकिन अब मैं चाहता हूं कि मैं इस प्लगइन को एक बार ज़रूर एक्टिवेट करूं और मैं इस प्लगइन से ही अपना स्टोर चालू रखूं, क्योंकि ये प्लगइन मुझे बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव लगी और यहाँ पे हर चीज़ बहुत ही सिंपल है। शॉपिफाई में ऑब्वियसली बात सिंपल है क्योंकि, लेकिन वहां पे आपको एक्स्ट्रा पे करना है हर चीज। अगर आपको मान लीजिए रिव्यूज भी, रिव्यूज भी अगर ऐड करवाने हैं तो भी आपको यहाँ पे पे करना पड़ रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं पे करना पड़ता है। तो ये एक बेस्ट चीज है और ये चीज आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यही एक मेरा छोटा सा रिव्यू था। यहाँ पे आपका सारा पेमेंट आपका पेपाल के थ्रू आएगा। ये सारी चीज़ें आपको पेपाल वगैरह सारी एक्टिवेट करके रखनी है। यहाँ पे, यहाँ पे आपका जो वूकॉमर्स रहेगा, वूकॉमर्स में आपको सेटिंग में जाके पूरा पेमेंट सेटिंग आपको कर देना है। ये जैसे कि यहाँ पे आप जब पेमेंट्स में जाएंगे तो पेमेंट्स में यहाँ पे आपको कौन-कौन से पेमेंट्स आपको चाहिए है, तो मैंने अभी फ़िलहाल पे पेपाल यहाँ पे एक्टिवेट किया हुआ है। साथ में यहाँ पे चेक पेमेंट ये सारे हैं, तो ये सभी मैंने अभी डीएक्टिवेट किए हैं। मैंने अभी सिर्फ यहाँ पे पेपाल एक्टिवेट किया हुआ है। तो पेपाल बेस्ट है, आप भी पेपाल यूज़ कीजिए क्योंकि पेपाल पे ज़्यादातर लोगों को ट्रस्ट रहा करता है।
और किसी आपको पेमेंट गेटवे की ज़रूरत नहीं है। तो इस ट्यूटोरियल में मैंने आपको बाकी सारी चीज़ें कवर कर दी हैं कि आपको किस टाइप से यहाँ पे प्रोडक्ट ऐड करने हैं, किस टाइप से स्टोर बनाना है। स्टोर बनाना आपको आता होगा, अगर आपको नहीं आता है इनकेस स्टोर बनाना तो आप यहाँ पे मेरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में मैंने सारी चीज़ें आपको बताई हुई हैं कि आपको किस टाइप से यहाँ पे प्रोडक्ट ऐड करने हैं। तो यहाँ पे मैंने WordPress web design Hindi tutorial पूरी बना के रखी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं तकरीबन ये 22 वीडियो हैं। ये सारे आपको वीडियोस यहाँ पे मिल जाएंगे। और अगर आप मेरा ब्लॉग चेक करते हैं तो ब्लॉग पर भी आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। यहाँ पे मैंने एक पूरा बनाया हुआ है ये how to create a WordPress website blog and e commerce store. जब आप इसको क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको पूरी ट्यूटोरियल मिलती है। यहाँ पे स्टेप वाइज मैंने बताया कि डोमेन आपको लेना है, डोमेन कहाँ से आप खरीद सकते हैं, साथ में डोमेन आपको कैसे लेना है, डोमेन ऐड कैसे करना है, WordPress इंस्टॉल कैसे करना है, ये पूरी की पूरी ट्यूटोरियल यहाँ पे दी हुई है। इसमें सारे वीडियोस हैं, सभी कुछ मैंने कवर किया हुआ है। तो यहाँ से आप फुल्ली ई कॉमर्स साइट यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे चूंकि ये कुछ वीडियोस हैं जि, जिसमें इंपोर्ट प्रोडक्ट्स का है, ये सारे स्टेप्स आपको छोड़ देने हैं, जिससे आपको, क्योंकि यहाँ पे आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो डायरेक्ट आपके ड्रॉपशिप प्लगइन से आपके पूरे प्रोडक्ट इंपोर्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पे आपको जो इंपोर्ट वाला ऑप्शन है वो सारी छोड़ देना है, लेकिन आपको बाकी सारी चीज़ें करना है कि यहाँ पे आपको कैटेगरीज क्रिएट करना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ अभी तक मैंने सिर्फ एक ही कैटेगरी यहाँ पे ऐड की हुई है जो कि हेल्थ केयर। आप यहाँ पे चाहें और भी न्यू कैटेगरी कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी एक और ऐड कर देता हूँ होम डेकोर करके। तो होम डेकोर हमने यहाँ पे ऐड की, यहाँ पे न्यू, यहाँ पे न्यू कैटेगरी ऐड हो गई है। अब जब भी अगर हम प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं तो जो अभी हमने नई एक और कैटेगरी ऐड की हुई है वो यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएगी। हम इसको एक बार रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे वो प्लगइन शो होना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए अभी आ गया है हमारा होम डेकोर भी आ गया है कि आगे हम जो भी प्रोडक्ट इंपोर्ट करना चाहें वो होम डेकोर में हो। तो यहाँ पे हम होम डेकोर सेलेक्ट करते हैं और हमने यहाँ पे एंटर किया। अभी यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट आएंगे मैंने आपको बताया कि बेस्ट मैच आएगा, लेकिन आपको यहाँ पे सॉर्टेड बाय ऑर्डर करना है जो ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर हुआ है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि ये तकरीबन 4000 बार ऐड हुआ है, साथ में ये प्रोडक्ट है ये तकरीबन 7000 बार ऐड हुआ है। तो आप ऐसे प्रोडक्ट को ही ऐड करना है जो कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर हुए हैं। ठीक है, ये मैंने दो प्रोडक्ट ऐड किया अभी।
देखिए ये दोनों प्रोडक्ट अभी हमारे स्टोर में शो होना शुरू हो जाएंगे। तो देखिए अभी मैं फिर, फिर से इस शॉप पे चलता हूँ। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये प्रोडक्ट एक और आ गया है। आप देख सकते हैं कि सिर्फ दो मिनट की बात है, दो मिनट में आपके प्रोडक्ट ऐड हो जाते हैं। सिंपल सा आपको मुश्किल से मुश्किल तीन से चार घंटे में आप फुल्ली फीचर्ड स्टोर बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये प्राइस आया है, जबकि हम यहाँ पे इसका प्राइस देखते हैं वन पॉइंट सिक्स फाइव है, लेकिन इसका प्राइस यहाँ पे ये आया है। तो यहाँ पे इन्होंने किया है, क्या किया है, जो भी प्राइस है उस प्राइस का इंटू टू किया है, प्लस सिक्स है शायद, या फाइव है या थ्री है कुछ यहाँ पे, तो वो यहाँ पे इन्होंने ऐड किया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट आपके कितने जल्दी ऐड हो जाते हैं। मान लीजिए अभी हम इस प्रोडक्ट को चेक कर लिया करते हैं एक बार। यहाँ पे देखिए इसके कलर, कलर्स वगैरह हर चीज़ एवरीथिंग यहाँ पे आ जाती है कि अगर कोई और कलर कोई इंसान चाह रहा है तो वो कलर का यहाँ पे कलर सारे आ गए, स्टाइल आ गए, एवरीथिंग आपकी इंपोर्ट होगी जो भी चीज़ उसके अंदर ऐड थी। यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे ऐड आ जाती हैं। कुछ चीज़ों का आपको ध्यान भी रखना पड़ेगा, जैसे कि अगर हम देखते हैं शिपिंग चार्ट आ गया यहाँ पे, अगर ये शिपिंग चार्ज रहेगा, यहाँ पे अली एक्सप्रेस भी दिखाई दे रहा है, तो शायद ऐसा लोगों को लगे कि ये प्रोडक्ट अली एक्सप्रेस से आ रहा है, तो आप ये चार्ट भी हटा सकते हैं कि अगर आपको लग, बाकी चीज़ें आप सेम टू सेम रख, रख सकते हैं। बाकी कुछ चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। एक बार आप जब भी इंपोर्ट कर रहे हैं उसको एक बार प्रोडक्ट्स को एक एक बार देख लीजिए, तो ये आपके लिए ही बेनिफिट रहेगा, क्योंकि आप अगर इतना पैसा खर्च कर रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत टाइम देना ज़रूरी है। तो मेरे ख्याल से आपको बाकी सारी चीज़ें समझ में आ गई हों कि, कि आपको किस टाइप से करना है। अभी इस वीडियो में आपको करना क्या है, आपको जो जो भी डाउट है आप मुझे कमेंट में लिख के बता दीजिए कि इसका किस किस चीज़ से रिलेटेड आपको डाउट है, उन सब पे मैं आगे वीडियो बनाऊंगा। क्योंकि मैंने ये प्लगइन खरीदी है, मैं नहीं चाहता कि मैं आपको सिर्फ एक वीडियो बना के छोड़ दूं। तो आपको जो भी इससे रिलेटेड जो भी डाउट्स आ रहे हैं वो सारे आप मुझे यहाँ पे लिख के भेज दीजिए इस वीडियो में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.